ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती हैं Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain.
उसकी राह रोशन है जो खुदावंद की राह पर है। प्रोग्राम Roshan Rahain के साथ मैं हूँ प्रोग्राम की मेज़बान Meena Pervez, और आज हमारे साथ जो शख्सियात प्रोग्राम Roshan Rahain में हैं और जिनकी राह को खुदा ने रोशन किया है वो हैं पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल और मिसेस शबनम सबा सरफराज। हम आप दोनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Thank you.
Thank you sister ji.
Mrs सबा सरफराज, आप इस वक्त खिदमत में हैं और क्या खिदमत कर रही हैं आप?
जी। अभी ये मैं बहनों की मीटिंग है उसमें काम कर रही हूँ। एक और हमारी बहन है, हम मिलकर ना बहनों की खिदमत में काम कर रहे हैं इधर पास्टर साहब के साथ।
उन्हें कलाम सिखाते हैं?
जी जी, हम घरों में विज़िट भी करते हैं तो फिर उनके मसाइल सुनते हैं, फिर कलाम के हवाले से हम उनको गाइड करती हैं, तो इस वजह से फिर वो ब्लेसिंग पाते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है, जब हम खुदावंद की राह पर चलते हैं, उसकी खिदमत करते हैं और फिर दूसरों को भी तैयार करते हैं कि वो खुदावंद के कलाम में से सुने तो खुदावंद बरकत देता है और ये ब्लेसिंग है।
जी जी।
पास्टर और डॉक्टर सरफराज इकबाल खोखर, आप पास्टर भी हैं और डॉक्टर भी हैं।
हाँ जी, खुदा के फ़ज़ल से खुदा ने ये मुझे दोहरी खिदमत बख्शी और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ खुदा उनका कि खुदा ने मुझे इस लायक समझा, खुदा ने मुझे अमानतदार समझ कर ये खिदमत मुझे दोहरी खिदमत सौंपी है। और
मैं तो समझती हूँ कि ये एक ही खिदमत नहीं कि आप दुआ भी करते हैं और लोग शिफा पाते हैं।
हाँ जी, ये एक एक रूहानी जो असल में खिदमत है, ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा मैं इसको प्रायोरिटी देता हूँ, क्योंकि मैंने लोगों को देखा है कि लोग मुसीबतों में हैं, परेशानियों में हैं, और स्पेशली जब हम लोगों के दरमियान में एज अ डॉक्टर मैं काम कर रहा था, मैंने नाइन्टी थ्री, 1993 से प्रैक्टिस का आगाज़ किया और जिस इलाके में मैंने खिदमत कर रहा था बहुत गरीब इलाका था और अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर जो ज़्यादातर लोग थे वो बिल्कुल अनपढ़ थे, पढ़े लिखे नहीं थे। और फिर दूसरी बात ये कि वो गरीब भी थे। इस हवाले से उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता था कि गुर्बत में रहकर अपने आप को मेडिकली अपने आप को अच्छे तरीके से सर्वाइव करना, मेडिसिन के लिए अपने आप को मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़, फैसिलिटीज़, मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए।
इस चीज़ को हमेशा मुझे बहुत ज़्यादा ना मुझे दिल शिकनी हुई इस चीज़ को लेकर के, क्योंकि ज़ाहिर है लोगों के सिस्टर जी बहुत कम सोर्स ऑफ इनकम होते हैं। और
बिल्कुल, और जब आमदन कम है तो हिफ्ज़ान सेहत के असूलों पर अमल करना, खुराक, दवा, ये सब बहुत मुश्किल हो जाता है।
हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है। और स्पेशली जब बिल्कुल मुकम्मल तौर पर अवेयरनेस ना हो तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये जो चीज़ जो मैं बहुत ज़्यादा हमारे मसीही लोगों में मैंने महसूस की वो ये थी कि जब किसी कपल की शादी होती है, ज़ाहिर है वो अपनी एक इज़दवाजी ज़िंदगी शुरू करते हैं, तो हमारे बहुत सारे मसीही घरानों में या कुछ दूसरे भी हमारे गैर मसीही बहन भाइयों में भी बहुत सारे जो एक लो तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए ये बड़ा मुश्किल था कि ज़िंदगी को हमने कैसे गुजारना है। स्पेशली ये तिब्बी लिहाज से उनके लिए बड़ा मुश्किल था कि इस किस्म का, जैसे हमारी एनवायरनमेंट आप देखते हैं, ओपन एरियाज़ में बहुत सारे मच्छरों का भी अमल दखल होता है, मक्खियों का भी अमल दखल होता है। और मैंने देखा कि छोटे छोटे बच्चे हैं, जब वो पैदा होते हैं माँ उस तरह उनको केयर नहीं कर पाती और बच्चों के ऊपर मक्खियाँ भिन बना रही होती हैं, मच्छर भिन बना रहे होते हैं और इसी तरह वो बीमार पड़ जाते हैं। आप जानते हैं कि मक्खियों की वजह से कितनी ज़्यादा बीमारियां फैलती हैं और माँ अक्सर उनको अपना भी नहीं सही तरीके से पता होता।
बिल्कुल, माँ बच्चे दोनों एक साथ बीमार पड़ जाते हैं और घर का सारा निज़ाम उलट पुलट।
हाँ जी, निज़ाम, हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही। तो इस चीज़ को फिर लेकर के भी मैं बड़ा परेशान होता। मैं ना सिर्फ हमेशा उनको मेडिसिन देता, बल्कि मैं जब घर में रात को जाता तो मैं लाज़मी इन लोगों के लिए दुआ भी करता। मैं कहता खुदा तेरे लोग बहुत मुश्किल में हैं, तो खुदा इनकी मदद कर, ये अपने तौर पर ये इन मसाइब से निकल नहीं सकते। तो बहुत ज़रूरी था कि सिस्टर जी जो चीज़ जिसकी चीज़ मैं कमी पाता था वो ये थी कि उनको स्पिरिचुअली हम भी गाइड करें, क्योंकि जब हम इस बारे में स्पेशली बाइबल मुक़द्दस जो हमारी ज़िंदगी है, ज़िंदगी की राहें हमें सिखाती है, वो बाइबल मुक़द्दस में लिखा है। देखिए अगर हम ज़बूर सैंतीस में पढ़ते हैं, उसमें लिखा है इंसान की रविशें खुदावंद की तरफ से कायम है।
बिल्कुल,
तो जब खुदावंद सिखाता है और हम सीखते हैं, उसके मुताबिक ही फिर हमारी ज़िंदगी में जीने का सलीका आता है, उसके मुताबिक ही हमें ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके आते हैं और फिर हम समझते हैं कि हमें अपनी लाइफ कैसे गुजारनी है। तो ये इन चीज़ों ने मुझे बहुत ज़्यादा जो है हमेशा हर्ट भी किया, लेकिन एक मोटिवेशन भी दी कि मैं ख़िदमत तो जो आम या डॉक्टरों की खिदमत एज अ डॉक्टर तो कर ही था, कर ही रहा था, लेकिन जो एक्चुअली लोगों को स्पिरिचुअल गाइडेंस की भी ज़रूरत थी, ये बहुत ज़रूरी था कि उनको इस लिहाज से भी गाइड किया। तो जब जब भी मुझे मौका मिलता, जब जब भी मुझे मौका मिलता, मैं सिस्टर जी बचपन से एक मेरी, मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ, मुझे एक ऐसे माँ बाप मिले जो खुदा से बहुत मोहब्बत करते थे। स्पेशली मैं अपनी मदर से बहुत इंस्पायर हुआ, क्योंकि मेरे वालिद साहब तो तकरीबन आज से पैंतीस साल पहले उनकी डेथ हुई और मेरी हाँ जी खुदा उनके पास चले गए।
खुदावंद के पास है।
और वो भी खुदा हमसे प्यार करने वाले थे। और स्पेशली मेरी मदर जो थी वो भी एक दाई नर्स थे, वो भी खिदमत में थे। लेकिन जो चीज़ मैंने उनके अंदर देखी वो देखा कि हमेशा वो सुबह उठते कलाम मुक़द्दस में। जब मैं पढ़ता हूँ ना अमसाल इकतीस बाब, उसमें मैं, मुझे मेरी माँ नज़र आती है। सुबह सवेरे उठती है, मुँह हाथ धोती है, गुस्ल करती है, नहाती है, फिर वो खुदा उनकी हजूरी में बैठ जाते, दुआ करते। इन चीज़ों ने मुझे बहुत इंस्पायर किया। रात को जब जितनी देर भी हम देर से सोते, मैं देखता मेरी माँ काम कर रही थी, कुछ ना कुछ सिलाई कढ़ाई का, कोई स्वेटर बुन रही होती। तो उसके साथ साथ मैंने देखा मेरी माँ हमेशा साफ़ सुथरे रहते, क्योंकि मसीहियों में गैर मसीहियों में भी काम करना, क्रिश्चियंस के लिए स्पेशली गैर मसीहियों में काम करना इतना आसान और ईजी सिस्टर जी नहीं है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल की बड़ी खूबसूरत बातें हैं और जी तो नहीं चाह रहा कि उनकी बात को अभी थोड़ी देर के लिए रोक के मैं सबा से बात शुरू कर दूं, और फिर भी हमें शबनम सबा जानना है आपसे कि जैसे पास्टर सरफराज के लिए था कि बहुत सी चीज़ें थी जिन्होंने इनकी ज़िंदगी पर असर डाला और अब ये डॉक्टर भी हैं, पास्टर भी हैं और हर तरह से खिदमत में हैं। आपके लिए क्या बात हुई कि आप खिदमत में आ गई?
मैं खुदावंद की बड़ी शुक्रगुज़ार हूँ कि पहले तो ये कि मैं पास्टर घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरे फादर भी पास्टर थे, मेरे भाई भी पास्टर हैं सारे। तो बचपन से आँख खोलते ही शुरू से हमने अपने घर में यानी खुदा का कलाम, गीतों की आवाज़ें सुनते रहे, यही सुन सुन के हम बड़े हुए। तो उसके बाद फिर जब मेरी शादी हुई है, शादी के बाद फिर जैसे पास्टर साहब बता रहे थे कि जो मेरी मदर इन लॉ थी वो वाकई बहुत वो खुदा के साथ चलने वाली लेडी थी। मैं भी जब नीचे आती थी तो अम्मी बाइबल पढ़ रही होती थी, दुआ कर रही, फिर हम सलाम लेते थे, वो हमें ब्लेस करती थी। और यानी कि डिसिप्लिन था उनमें, एक उनकी लाइफ में डिसिप्लिन था, खुदा के साथ चलती थी, काम भी करती थी। फिर मैं घर से भी बहुत सारी चीज़ें सीख के आई थी, आगे मुझे उनसे भी सीखने का बहुत कुछ मिला। तो फिर इसी तरह मैं अपने उनको देखती थी और ईमान में मज़बूत होती गई। फिर भी मेरी ख्वाहिश होती थी कि जब यानी कि अम्मी देखे कितने डिसिप्लिन में कैसे काम करती हैं, तो मुझे ख्वाहिश होती थी कि मैं भी इन्हीं की तरह एक यानी मेरे अंदर भी यही फर्माबरदारी हो, ताबेदारी हो, खुदा के चलने, खुदा के साथ वफ़ादारी हो मेरे अंदर भी। तो मैंने फिर इन्हीं चीज़ों को किया, फॉलो किया इन्हीं चीज़ों को। फिर जब मेरे बच्चे थे, मुझे ख्वाहिश होती थी कि जैसे मेरे बच्चे जो है खुदा के साथ चलने वाले हों, यानी कि हमारे अक्सर मसीहों के बच्चे आपने देखा है कोई नशे में होता है, कोई कहीं होता है या झाड़ू फेर रहे होते हैं इस तरह के। लेकिन मुझे हमेशा ख्वाहिश होती थी कि मेरे बच्चे जो है ना, तो इनकी तरबियत मैं ऐसे करूँ कि कल को मेरे बच्चे जो हैं वो खुदा के साथ चलने वाले हों। और मैं खुदा उनकी शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मेरे बच्चे जो हमने उन पर मेहनत की थी, मैं हमेशा खुदा से दुआ करती थी और मेरा ईमान था कि मेरा खुदा हमेशा मेरी यानी दुआ को सुनता है और वो ऐसे हमें सरफराजी बख्शेगा। और आज मेरे बच्चे हैं वो खिदमत में हैं, चारों बच्चे हमारी खिदमत में हैं। बेटी क्वायर में होती है और संडे स्कूल भी करती है।
इसके अलावा जो एक बेटा है यूथ के लिए, क्वायर भी हमारी अपनी है, एक बेटा कीबोर्ड प्ले करता है, एक जो है वो गिटार प्ले करता है, एक दरबुका साथ में सिंगिंग भी करता है। और पास्टर साहब जो हैं ये क्वायर लीडर भी हैं ना उनके। तो खुदावंद का शुक्र है कि इन्हीं चीज़ों को फिर जब मैं जॉब कर रही थी ना तो तकरीबन मैंने दस साल जॉब की है। तो उसके बाद फिर पास्टर साहब खिदमत में आ गए। पहले ये डॉक्टर थे, उसके बाद बाकायदा तौर पे इन्होंने उस चीज़ को छोड़ दिया और खिदमत में आ गए। अभी ये खिदमत कर रहे थे, मैं ड्यूटी से आती थी तो मैं उस इनको देखती थी ना तो मेरे दिल को ना मुझे बड़ी बेचैनी सी होती थी। तो मैं कहती थी मेरा ये नहीं कि था कि मैं मैं भी छोड़ दूँ तो फुल अपने आप को यानी कोई खुदा के हैंड ओवर कर दूँ, मैं खिदमत में आ जाऊँ। मैंने इनको अक्सर ही कहना, मैंने कहना मैंने जॉब छोड़ देनी है, मैंने खिदमत करनी है। तो फिर ज़ाहिर है कुछ हालात हमारे ऐसे थे, बच्चे हमारे सारे स्टडी कर रहे थे, तो उसके लिए फिर कहते कि चलो थोड़ा सा वेट कर लो, फिर आप जॉब छोड़ देना। आहिस्ता आहिस्ता फिर इसी तरह वो मेरे अंदर वो क्या था वो बढ़ती गई, वो तलब बढ़ती गई कि मैं खिदमत करूँ, खिदमत। फिर एक दिन आया कि मैंने इनको कहा मैं रिज़ाइन कर रही हूँ, मैंने नहीं अब जॉब करनी है, मैंने बस अपना आप खुदा को दे दिया, मैंने बस इसी के साथ चलना है। और खुदावंद का शुक्र है कि आज हम सब खिदमत में हैं, मेरी पूरी फैमिली खिदमत में है और मैं बहनों की खिदमत कर रही हूँ। तो हम मुख्तलिफ़ घरों में जाते हैं, विज़िट करते हैं। एक हमारे साथ और हमारी बहन सीनियर हैं, तो उनके साथ मिल के मैं जाती हूँ, बहनों के विज़िट करते हैं, उनके मसाइल सुनते हैं, फिर हम उनके लिए दुआ करते हैं। तो फिर हमने एक बहनों की मीटिंग शुरू की हुई है, वो फिर हम मुख्तलिफ़ घरों में या अपने घर में जो भी बहन शुक्रगुजारी की करवाना चाहें तो हम उनके घरों में करते हैं।
सबा, बड़ा खूबसूरत मंज़र आपने बताया कि जब आप खिदमत में आई हैं और आपका ख़ानदान भी खिदमत में रहा तो सब मिलकर दुआ ही करते थे और ये माहौल जो है ये दुआ के को और ज़्यादा ना बढ़ाता है, सब मिलकर दुआ करने लगते हैं।
जी बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही।
तो अब जब आप खुद इस मैदान में हैं कि दूसरों की रहनुमाई कर रही हैं तो क्या क्या चैलेंज है?
बहुत अच्छा लगता है मुझे और मैं यानी कि उनको फिर मैं अपने एक्सपीरियंस भी बताती हूँ कि यानी कि वो बहुत सारी लेडीज़ हैं, वो ज़्यादातर घर के कामों में, अपनी परेशानियों में, बड़े बड़े मसाइल में होती हैं। उनको फिर हम मैं यही बताती हूँ, अपनी लाइफ का बताती हूँ कि मैंने कैसे कैसे यहाँ तक पहुँची, खुदा ने मुझे कैसे यहाँ तक पहुँचाया है। कि जब हम ऐसे ही परेशानियों से डिसहार्ट होकर बैठ जाते हैं, दुआ नहीं करते, ईमान नहीं रखते, तो फिर ज़ाहिर बात है कि हम हमेशा इन्हीं चीज़ों में उलझे रहते हैं। यही चीज़ें मैं अपनी बहनों को बताती हूँ, फिर वो इस चीज़ को समझती हैं, तो फिर वो इस पर अमल जो तो चलती हैं इसके साथ वो खुश होती हैं, फिर हमें बताती हैं, अपनी गवाही भी पेश करती हैं कि खुदा ने हमें इस तरह हमें ब्लेस किया है।
पास्टर सरफराज इकबाल, कितना ज़रूरी है कि जब हमारी ज़िंदगी में कोई तजर्बा होता है, खुदावंद हमें ब्लेस करता है, बरकत देता है, तो हम उसके गवाह भी बने।
ये सिस्टर जी बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा। मैंने अपनी लाइफ को देखा है, ये गवाहियों से भरी हुई है। मैं एक ज़बूर है, मैं गा रहा था परसों भी, और वो था, ਮੈਂ ਸਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਸ ਰੱਖ ਕੇ ਯਹੋਵਾ ਦੀ ਕਰਦਾ ਸਾਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰੀ, ਤਦ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤਰਸ ਖਾ ਕੇ। यानी हमारी ये काबिलियत नहीं है, हमारे अंदर कोई ऐसी खूबी नहीं होती, खुदा हम पर तरस खाता है और फजल करता है। तो ये इस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा जो है ना अंदरूनी, फिर स्पिरिचुअली मुझे बहुत पावर दी और मैं और भी ज़्यादा मजबूत होता गया। और मैंने देखा कि जब भी हम मुसीबत में पड़े, परेशानियों में पड़े, खुदा ने हमें ऐसे एकदम से वहाँ से खींच निकाला। ਉਹ ਖਤਰੇ ਤੇ ਟੋਏ ਤੇ ਖੋਬਿਆਂ ਚੋਂ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਇਆ ਬਾਹਰ, और चट्टान ਉੱਤੇ ਰੱਖੇ ਪੈਰ ਮੇਰੇ और बख्शी ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਉਸਤਵਾਰੀ। सिस्टर जी, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जब मैं सिर्फ एज अ डॉक्टर था तो पैसे कमाने की लगन और एक अंदर सबके अंदर होती है ये, हम पैसा कमाएं। पैसा मैं अच्छा खासा कमाता था, लेकिन मेरी लाइफ में सिस्टर जी बिल्कुल पीस नहीं था। मैं अपने आप को कंफर्टेबल फील नहीं करता था स्पिरिचुअली, और पैसा कमा के भी मेरे अंदर एक बेचैनी सी, अखराजात नहीं पूरे हो रहे, मतलब पैसा भी काफ़ी है लेकिन सुराखदार थैली बनी हुई है। तो मैं बड़ा इस बात से हर्ट था। मेरे अंदर हमेशा से इस बात की रही कि मैं खिदमत में आऊँ। ये आज मैं बचपन से सिस्टर जी बाइबल से मोहब्बत करता हूँ, बचपन से। मैंने बचपन से बाइबल कोर्सेज जो स्कूल के दौर में मैंने आपके पास ये बाइबल कॉरस्पॉन्डेंस स्कूल के सारे तकरीबन किए हुए हैं, बल्कि मुझे डेरा गाजी खान से भी गुड न्यूज़ के भी आते थे, मेरा प्यार था और बाइबल से मोहब्बत मुझे थी बचपन से। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि मैं जब पैसे कमा रहा था तो मैंने अपनी लाइफ के अंदर ना सुकून महसूस नहीं किया। तो और मैंने एक अजीब सी अपने अंदर एक चीज़ देखी, मेरे पास चाहे कोई मसीही आ रहा है या गैर मसीही आ रहा है, ज़रा सा मुझे मौका मिलना तो मैं कुदरती मेरे अंदर से बाइबल मुक़द्दस की बातें एक गवाही की सूरत में मेरी मेरी गवाही की सूरत में अंदर से निकलना शुरू हो गई।
बहुत ही प्यारी बातें हैं डॉक्टर सरफराज की, जो पास्टर भी हैं, डॉक्टर भी हैं, और आ, सरफराज इकबाल खोखर बड़ी प्यारी बातें कर रहे हैं। बहुत से तजर्बात हैं इनके, कैसे खुदावंद में बढ़े और अब और ज़्यादा ज़ोर के साथ, कुव्वत के साथ खुदावंद इस्तेमाल कर रहा है। तो आप भी एक छोटा सा ब्रेक लें और जल्दी से वापस आएँ। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
रोशन ईमान उम्मीद मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, रोशन राहें।
Welcome back after the break. हम बात कर रहे हैं पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल खोखर और उनकी अहलिया शबनम सरफराज से, और बहुत सी बातें डॉक्टर साहब आपके मुतल्लिक पता चली हैं। खिदमत में हैं बराह रास्त और पास्टर हैं। सीख कर खिदमत में आना ये क्या माने रखता है?
बहुत ज़्यादा सिस्टर जी, बहुत ज़्यादा मानी रखता है, क्योंकि जब आप सीखते हैं इसका मतलब है कि आप एक रूहानी रफ़ाकत में रहे हैं। ये क्योंकि बग़ैर सीखे अगर हम खिदमत में आते हैं तो ये हमारे लिए बहुत दुश्वारी पेश करता है। तो जब हम सीख के आते हैं इसका मतलब होता है हमने अच्छे ख़ादमीन से तरबियत पाई है, अच्छे ख़ादमीन से हमने तालीम पाई है और होली स्पिरिट ने उनके ज़रिए हमारी रहनुमाई की। और मैं बिलीव करता हूँ कि असल में हमारा हकीकी उस्ताद तो वो रूह, रूह पाक है, होली स्पिरिट है। तो लेकिन अच्छे ख़ादमीन की रफ़ाकत में रहने से भी हम जो है वो बहुत सारी बातें सीखते हैं। और जब खिदमत में आते हैं तो हमें पर्सनली जब इन चीज़ों को फेस करना पड़ता है तो ये यीशु मसीह का वादा है कि जब ऐसा वक्त आएगा जहाँ पर हमें बोलने की ज़रूरत होगी तो खुदा यीशु मसीह कहते हैं उस वक्त रूह पाक तुम्हें जो है ना इस बारे में आगाही करेगा, गाइड करेगा और तुम्हें बता दिया जो जाएगा कि तुमने क्या बोलना है। सो, मुझे ये, मैं हमेशा सीख कर खिदमत में आने के लिए हमेशा इसको अप्रिशिएट करता हूँ। और सब पहले शागिर्द हम बने, उसके बाद फिर हम जो है वो खिदमत में आए, तो ये ज़्यादा बेहतर होता है सिस्टर जी।
बेशक शबनम, आपको खुदावंद ही ने सिखाया है उसकी रफ़ाकत में रह रहकर, तो पास्टर साहब की रफ़ाकत ने इस पर कितना आप कहेंगे कि असर डाला है?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। मैं इनको अक्सर यही कहती होती हूँ कि जो जिस तरह ये कलाम सुनाते हैं ना, जिस तरह ये नहीं कि हमें सारों को एक्सप्लेन करते हैं, तो मैं इनको यही कहती होती हूँ कि मुझे पहले ये नहीं सुनती थी मैं कलाम, ईमान में भी मजबूत थी, दुआ भी करती थी, लेकिन जिस तरीके से ये बस बताते हैं ना, उस वो मैं ज़्यादा समझ आनी शुरू हुई है। तब से मैंने ज़्यादा ब्लेसिंग पाना शुरू की है और ज़्यादा खुदा की कुर्बत महसूस करती हूँ। तो मुझे अच्छा लगता है कि इनके यानी कि इनसे मैं बहुत कुछ सीखती हूँ।
कितना ज़रूरी है कि एक पास्टर की जो वाइफ है, उसकी अहलिया है, वो भी उसके साथ खिदमत में हो?
ये हमारे बदन का आधा हिस्सा है, मैं ये समझता हूँ, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है और वो दोनों एक तन होंगे। खिदमत में आने के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि एक ख़ादम की बीवी जो है ना, देखें बाइबल मुक़द्दस में लिखा है नेकोकार बीवी खुदावंद की तरफ से मिलती है। सो मेरे लिए ये खुदा की तरफ से एक बहुत बड़ी एक अजीब मेरे लिए बरकत बनी। खुदावंद ने मुझे एक ऐसी बीवी अता की, और ये नहीं कि ये ख़ादम घराने से हैं, इनके भाई सारे ख़ादमीन हैं। स्पेशली जो चीज़ मैंने देखी वो इनके अंदर ये नहीं कि मेरी बीवी है तो मैं इनकी तारीफ़ करता हूँ, मैंने देखा इनके, हाँ जी हाँ जी, ऐसा कुछ भी नहीं है।
और साथ बैठी हैं इस वक्त।
और मैं ओपनली हर जगह कहता हूँ, मैं ना इनके अंदर हसद देखा सिस्टर जी, ना दूसरों के लिए इनके दिल के अंदर बदगुमानियाँ देखी, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो हमें ख़ानदानी तौर पे भी बर्बाद कर देती हैं और कलीसियाई तौर पर भी। बल्कि इनका हमेशा रवैया जो है वो दूसरों के साथ हमेशा एक रहा है, कोऑपरेटिव रहा है। और इनकी खिदमत में आने के वसीला से जब लास्ट ईयर इन्होंने जून के महीना में, उससे पहले मुझे कहना शुरू कर दिया मैंने जून में जॉब छोड़ देनी है, तो मैं तो पहले ही अपने आप को आधा महसूस कर रहा था, क्योंकि जहाँ कहीं हम विज़िट पे जाते मैं महसूस करता कि मेरी बीवी को मेरे साथ होना चाहिए खिदमत के काम में। तो लेकिन फिर भी अपनी जॉब के अलावा हालांकि बहुत थके होते थे, सुबह छः बजे उठना, शाम को फिर सुबह नाश्ता बनाना, खाना हमें खिलाकर भाग जाना, ड्यूटी पे चल जाना, शाम को सात बजे आना और उसके बाद फिर खाना बनाना। जितना थोड़ा सा वक्त मिला, अगर मैंने कहा चलें सुबह विज़िट पे चलें, ऑलवेज she is ready, हमेशा तैयार रहते और कहते चलें। कभी इनके माथे पे शिकन नहीं आई, कभी कुछ भी नहीं आया। और घर के अंदर भी, मतलब ये नहीं कि सिर्फ खुदावंद की खिदमत में, मेरे जितने भी हमारे घर में मेहमान आ जाएं, चाहे वो मेरे बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं, दूसरे हैं, ख़ादमीन कलीसिया के लोग, किचन का काम भी खुशी से गीत गाते हुए करते हैं। और ये खुदावंद की तरफ से बहुत ज़्यादा मेरे लिए जो है ना एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, मैं समझता हूँ, क्योंकि इसकी वजह से मेरे घर के अंदर सिस्टर जी कोई कशीदगी नहीं पैदा होती। आप समझते हैं बहुत सारी औरतें जो होती हैं ना, जब मेहमान आ जाए, स्पेशली ससुरालियों में से आ जाए, तो <laughs> वो ना बड़ा प्रॉब्लम करती हैं।
<laughs>
लेकिन मैंने देखा है कि इन्होंने मेरे मेरे जो बहन भाई अजीज़ रिश्तेदार हैं, सिर्फ वो ही नहीं, कोई भी आ जाए, हमेशा खुशी के साथ ये खिदमत करते हैं और माथे पे कभी भी शिकन नहीं लाते। और इनके खिदमत में मेरे साथ आने से, बाइबल मुक़द्दस की खिदमत में, खुदा उनकी बादशाही की वसअत की के लिए भी इसमें आने से मुझे बहुत ज़्यादा और भी ज़्यादा कुव्वत मिली है। मैं जो पहले आधा था, अब मैं मुकम्मल हो गया, मुकम्मल हो गया।
मुकम्मल महसूस करते हैं। अच्छा शबनम, इसके लिए कुछ मुशक्क़त भी करनी पड़ती है ना कि हर वक्त आप वेलकम करें, दूसरों को खुश आमदीद कहें खुशी के साथ?
नहीं, मेरा ख्याल नहीं, मशक्क़त नहीं करनी पड़ती, ये मुझे कुदरती खुदा की तरफ से ये सारी चीज़ें मेरे अंदर आई हैं। और कुछ जो मेरे फादर थे, मेरी मदर थी, वो भी बहुत खिदमत गुजार थे। और मैं समझती हूँ कि शायद विरासत में भी हमें ये चीज़ें मिलती हैं। ऊपर से फिर जब हम खुदा के खौफ में रहते हैं, फिर खुदा की तरफ से ये सारी चीज़ें मेरे अंदर आई। यानी कोई इसके लिए मुझे प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ती है, कोई कुछ नहीं है। तो मैं खुदा उनकी शुक्र करती हूँ कि खुदा ने मुझे ऐसा बनाया। ये इनकी बड़ी बाजियाँ आती हैं ना, तो वो जब जाएंगी मुझे कहेंगे सबा शुक्रिया, तू कितनी अच्छी है, तू कितनी खिदमत की है तूने हमारी, ज़रा ऐसे नहीं, बहुत प्यार करती हैं वो मुझसे। लेकिन मैं उनको यही कहती हूँ कि बाजी नहीं, मैं हमेशा खुदा का शुक्र करती हूँ कि मैं खुदा ने मुझे ऐसा बनाया, मैं खिदमत गुजार हूँ। और इनके साथ यानी इनके लिए भी मैं इनको कभी कहा नहीं है, लेकिन मैं हमेशा दिल में खुदा का शुक्र अदा करती होती हूँ कि <laughs> कि हमेशा खुदा का शुक्र करती रहती हूँ कि खुदावंद ने मुझे इतना अच्छे जीवन साथी दिया है कि जो हम खिदमत में और हम साथ मिलकर खिदमत में जा रहे हैं, और इस तरह हमें साथ मिलने से खुदा ने हमें और ज़्यादा सरफराजी बख्शी है और ज़्यादा हमें सरफराज किया है।
आज कह देती हैं रोशन राहें में कुछ कह रही हैं। <laughs>
इसके लिए मैं खुदावंद की नहायत दिल से शुक्रगुजार हूँ।
बिल्कुल, हमें खुदावंद का शुक्र अदा करना चाहिए जब खुदावंद एक अच्छे घराने को अपने में कायम करता है और बढ़ाता है। पादरी सरफराज, आप हमें ये बताइए कि नौजवानों में ये जो तरबियत है इसके अंदाज़ अब कुछ बदले हुए हैं, तो क्या ज़रूरी नहीं कि हम उन सबको भी नज़र में रखें और नए तरीके से नए चैलेंजेस के साथ घराने को अच्छा बनाएं?
सिस्टर जी, ये बहुत बहुत मिलियन डॉलर्स क्वेश्चन आपने किया, मुझे बहुत अच्छा लगा इस क्वेश्चन को सुन के। लेकिन आज के जो मैं नौजवानों को देखता हूँ, नई नस्ल को देख रहा हूँ, इसमें जो मैंने सबसे ज़्यादा एक प्रॉब्लम देखी, एक मुश्किल देखी, वो थी तालीम की कमी। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए। तो एक तो हमें ज़माने में रहने का भी अंदाज़ जो है वो पता नहीं है, दूसरा माँ बाप जो है ना वो ख़ुद भी उतने तरबियत याफ्ता नहीं होते, ना स्पिरिचुअली ना सोशली, और यही वजह होती है कि वो अपने बच्चों की तरबियत नहीं कर पाते। सिस्टर जी, मेरे ख्याल में हमें खुदावंद की राहों को सीखने की ज़रूरत है एज अ पेरेंट्स। मेरी वाइफ ने, जैसे मैं उन्होंने बताया, सिस्टर जी मैं क्लिनिक पे होता था, रात को ग्यारह बारह बजे बज जाते, लेकिन मेरी वाइफ घर में रहते हुए बच्चों की जो थी, बच्चों को खुदावंद की राहें और गीत सिखाना, उनको बाइबल मुक़द्दस पढ़ने की शौक़ पैदा करना, पढ़ के सुनाना, इस इन चीज़ों ने मेरे बच्चों को मॉरली जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक कह लो उसकी फॉर्मेशन की फॉर्मेशन की। आप यकीन करें जिस मोहल्ले में हम रह रहे हैं, हमारे आस पड़ोस में सब आगे पीछे हमारे गैर मसीहियों के घर है, लेकिन पूरे इलाके के लोग जो हैं वो हमारे बच्चों की तारीफ़ करते हैं और प्यार करते हैं और इज़्ज़त करते हैं। मेरी तो करते ही थे। तो उसकी वजह क्या बनी? हमने बचपन से बच्चों की तरबियत पे बहुत ज़्यादा जो है ना वो ज़ोर दिया। कैसा भी हुआ हमने कोशिश की कि बच्चों को स्पेशली खुदावंद की राहें, खुदावंद की राहें सीखेंगे ना तो बाइबल खुद सिखा देगी कि दुनिया में रहना क्या है, कैसे है, कैसे।
तो ये सिखाएगी, क्योंकि यही चीज़ है। जब हमें पता ही नहीं है कि बाइबल मुक़द्दस, देखें नशा करना बाइबल मुक़द्दस में इसके बारे में साफ लिखा है, शराबियों के बारे में भी लिखा है, ठीक है। सोशली हमें अपने किरदार को कैसे रखना है ये भी बाइबल मुक़द्दस हमें वाज़ेह तौर पर बताती है। तो देखें जिसने सीखा होगा, माँ बाप ने सीखा होगा, तो वो बच्चों को फिर वो बताएंगे। और माँ बाप सुबह मतलब उठ के बच्चों का दुआ कर ला, दुआ कर ला, खुद वो करनी नहीं, तो फिर बच्चों से कैसे एक्सपेक्ट। एक एक फादर है, वो बच्चों कहता है पुत्र सिगरेट नहीं पीना, स्मोकिंग अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन वो अगर ख़ुद पीता है बच्चों को कैसे कन्विंस करेगा कि बेटे ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। बच्चों को खुद माँ बाप को रोल मॉडल बनना पड़ता है। जब तक ये नहीं बनेंगे जो है हमारी यूथ जो है वो एक अच्छी यूथ साबित नहीं हो पाएगी।
बिल्कुल सही, जब तक वालिदैन ख़ुद नमूना पेश नहीं करते कैसे तवक्को करेंगे कि बच्चे उनके लिए, उनकी सरफराजी के लिए, उनके नाम की बड़ाई का सबब बने, बल्कि फिर तो सभी अफसोस ही करेंगे। तो अच्छा है कि ख़ुद भी तरबियत पाएँ और बच्चों की तरबियत भी खुदा उनकी राह पर करें। शबनम, आपसे जानना चाहूँगी, शबनम सबा सरफराज, कि दुआ का आपकी ज़िंदगी में क्या हिस्सा है, क्योंकि कलाम सिखाना, दुआ के लिए सबको इकट्ठा करना और फिर अलग से खुद खुदा के साथ दुआ में ठहरना, इसके क्या माने हैं आपकी?
ये चीज़ हमारे लिए बहुत मानी रखती है हमारी ज़िंदगी में। इसके बगैर मैं समझती हूँ कि इसके बगैर हम कुछ भी नहीं हैं। दुआ के यानी दुआ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसके साथ हम चलते रहेंगे। खुदा, जब हम खुदा के लिए यानी कि खुदा शुरू से हम इसके साथ चलेंगे, दुआ करते रहेंगे। और यानी कि अब तो दुआ में यानी खुदा ने मुझे इतना ज़्यादा ब्लेस किया। पहले मैं दुआ करती थी लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं मैं कर पाती थी, लेकिन जैसे जैसे मैं खुदा की कुर्बत में बढ़ती गई हूँ बढ़ती गई हूँ और अब मैं खुदा से जब दुआ कर रही हूँ तो, तो डायरेक्ट जैसे बात कर रही हूँ खुदा से, ऐसे मैं दुआ करती हूँ जैसे डायरेक्ट बात कर रही हूँ। इसका हमारी ज़िंदगी में इसके बगैर हम कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल सही, तो सारे ही वक्त दुआ के हैं।
बिल्कुल।
पास्टर सरफराज, आप कुछ और दुआ की अहमियत पर रोशनी डालिए।
मैं आपको एक चीज़ बहुत बताना चाहता हूँ खुल के। ईमान क्या होता है और किस तरह हम अपने अंदर ईमान की कुव्वत को पा सकते हैं। मैंने बहुत सी बातें अपनी बीवी से भी सीखी माँ के अलावा, और ये चीज़ जो मैंने देखा, कई ऐसे वाक़यात हमारी ज़िंदगी में पेश आए। मैं उसमें डामाडोल था ईमान में, लेकिन मेरी बीवी ने हमेशा आप जाएं, ईमान रख के जाएं, खुदा ऐसा ही करेगा, और वाकई वो ऐसा हो जाता था। इस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा ना इंस्पायर किया, मैं और भी ज़्यादा ईमान में मजबूत होता गया। और स्पेशली पिछले दो सालों से मैंने पर्सनली ईमान की कुव्वत को सिस्टर जी देखा है। ये चंद हफ्ते पहले छोटे भाई की डेथ हुई है, मैंने खुदा का इख्तियार सिस्टर जी देखा है हर एक चीज़ पर। कोई चीज़ जो है वो खुदा के इख्तियार से बाहर नहीं है। खुदा जब चाहे, जिसको चाहे, जहाँ चाहे, जैसे चाहे और जितना चाहे वो उसको कर सकता है। सिस्टर जी, कलाम मुक़द्दस में हम अक्सर एक ज़बूर, मैं स्पेशली अपने मसीही बहन भाइयों से इस बात के लिए सिस्टर जी ज़रूर मैं उनको तहरीक देना चाहूँगा, जो कुछ आप गीत और ज़बूर गाते होते हैं ना, उस पर गौर किया करें, समझ के साथ।
समझ के साथ,
कहता है खुदाया मैं तेरी रूह तो मैं भुला ना सके किधर जावां, हजूरी तेरी तो छुप के मैं केड़ी तरफ नूं नसा। मैंने इन महीनों में खुदा का इख्तियार देखा, इंसान नहीं जा सकता, बेशक वो कुछ भी कर ले, जो मर्ज़ी अपने आप को दानिशमंद बनने की कोशिश करे, जो मर्ज़ी करने की कोशिश करे, खुदा के इख्तियार से वो बाहर नहीं है, ये उसका मानना पड़ेगा।
खुदावंद कुव्वत वाला, इख्तियार वाला खुदा है और हमारे लिए ईमान क्या है? अनदेखी चीज़ों पर एतमाद। बड़ी खूबसूरत बातें आज हमने सीखी हैं पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल से और उनकी अहलिया मिसेस शबनम सबा से। और अब वक्त आ गया है कि इनसे एक छोटा छोटा पैगाम ले लें ताकि फिर रोशन राह पर प्रोग्राम के अलावा भी चलें। जी सबा, क्या कहेंगी आप?
मेरा पैगाम यही है सबके लिए कि बस हमें खुदा के, अपने आप को खुदा के हैंड ओवर करें, उसके साथ चलें। जब हम उसकी वफ़ादारी में उसके साथ चलेंगे, उसके खौफ पे रह के चलेंगे, तो हमारी सारी परेशानियाँ, हमारे सारे मसाइल जो है वो ख़ुद ब खुद हल होते जाते हैं।
बिल्कुल, जब हम खुदावंद की राह पर हैं तो हर राह रोशन है।
बिल्कुल।
जी पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल, आप क्या कहेंगे देखने वालों को?
मैं देखने वालों को कहना चाहूँगा कि आज जो दौर जा रहा है और आने वाला भी बहुत फास्ट एक दौर है और बहुत ख़तरनाक है। ये बहुत ज़रूरी है कि मसीही जो है वो अपनी एक मसीही ज़िंदगी की ज़िम्मेदारियों को समझें। हम बाइबल मुक़द्दस में पढ़ते हैं, यशुआ की किताब में खुदा ने कहा, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन रात तेरा ध्यान इसी पर रहे, तो इसे ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, ठीक है, तभी तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी। सो आज सभी लोग जो हैं वो तरक्की करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, इकबाल मंदी हासिल करना चाहते हैं। मैं सरफराज मेरा नाम है, इसका मतलब ही बुलंद मर्तबा, बहुत ब्लेस्ड, और मेरे बाप का नाम इकबाल था। सो सरफराज इकबाल तभी सरफराज इकबाल हुआ जब वो खुदावंद की राहों पर आया। तो इसके बगैर हम कुछ भी नहीं है। खुदावंद की राहों पर आना पड़ेगा, तभी आपको इकबाल मंदी सरफराजी अनायत होगी। आमीन।
बहुत खूबसूरत बात की आपने और अच्छा है कि इस वक्त को गनीमत जानें और अपने आप को खुदावंद के सुपुर्द करें कि खुदा राह को, जी हाँ, यीशु मसीह जो राह हक और रोशनी है, हम उसी की राह पर हों और दूसरों के लिए बाइस बरकत ठहरें। प्रोग्राम Roshan Rahain से अब अपनी मेज़बान पास्टर डॉक्टर सरफराज इकबाल और मिसेस शबनम सबा इकबाल और Meena Pervez को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।